नमस्कार दोस्तों CSC VLE HELP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको कि SBI Credit Card के लिए आप एप्लीकेशन कैसे करेंगे, या यूँ कह लीजिए कि ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे करेंगे। और साथ में हम लोग समझेंगे कि कौन-कौन सी चाहिए, इसमें क्या-क्या होनी चाहिए, इसमें आपको मिनिमम बेसिक रिक्वायरमेंट जिससे कि आप क्रेडिट कार्ड ले पाए, और कैसे एप्लीकेशन करना है, कौन-कौन सी अलग स्कीमें हैं, क्या उसके बेनिफिट है, सारी चीज़ें एक एक करके डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो भी वीडियोस लाऊं उनको नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तो अब चलिए बात कर लेते हैं स्टेट बैंक क्रेडिट कार्ड के एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसके मिनिमम बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, कौन-कौन सी ऐसी, अ, अ, रिक्वायरमेंट है जो होनी चाहिए आपको क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने से पहले। तो सबसे पहला कंडीशन यही है कि अगर आपके पास किसी भी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन का डेबिट कार्ड है, बैंक या किसी भी कंपनी का डेबिट, अ, क्रे-, सॉरी, क्रेडिट कार्ड है, तो आप डायरेक्टली यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं और एक मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन के साथ आप अप्लाई करेंगे और आपको यहाँ पे क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा एसबीआई का। कंडीशन एक ही है कि दूसरा कोई भी क्रेडिट कार्ड आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे कंडीशन यही है कि ईएमआई कार्ड यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ क्रेडिट कार्ड है। अगर इस ये आपके पास नहीं है तो नेक्स्ट ऑप्शन है कि आप आइदर सैलरी होल्डर है या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो यहाँ पे आपको आईटीआर यानी इनकम टैक्स रिटर्न होना जरूरी है। अगर आप, अ, जॉब में हैं, कहीं काम वाम करते हैं, तो आपको पे स्लिप यहाँ पे देना होगा। दोनों में से एक ऑप्शन हो तो आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये भी अगर आपके पास नहीं है तो तीसरा कंडीशन ये है कि आपका जो बैंक, बैंक है, जो मेन बैंक अकाउंट है, वहाँ पे मिनिमम एवरेज बैलेंस या मिनिमम अकाउंट बैलेंस कह लीजिए कम से कम चालीस हज़ार का होना चाहिए। मतलब पैसा आ रहा है, पैसा जा रहा है, पैसा आ रहा है, पैसा जा रहा है, तो एट the end में मतलब कितना एक पैसा जो है आपके अकाउंट में पड़ा रह रहा है, ये वो पैसा है, ठीक है। तो चालीस हज़ार अगर आपके अकाउंट में पड़ा रहता है, मतलब चालीस हज़ार से ऊपर का आप, अ, मेंटेन करते हैं, मैनेज करते हैं, तो यहाँ पे आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। ये भी आपके पास नहीं है तो चौथा ऑप्शन है आपके पास कि यहाँ पे स्टेट बैंक के किसी भी ब्रांच में आपके पास बीस हज़ार से ऊपर का फिक्स डिपॉजिट होना चाहिए, या फिर आप ये फिक्स डिपॉजिट करके भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस केस में ये जो फिक्स डिपॉजिट होगा वो एज ए सिक्योरिटी डिपॉजिट वहाँ पे रहेगा, आपको इसका इंटरेस्ट एज it is मिलता रहेगा, लेकिन ये तब तक आप इसे विड्रॉल नहीं कर सकते हैं, तोड़ नहीं सकते हैं, जब तक कि आप क्रेडिट कार्ड सरेंडर नहीं करते हैं तब तक, ठीक है।
अब अप्लाई कैसे करना है तो इसके लिए दो प्रोसेस है। पहला प्रोसेस है ऑफलाइन और दूसरा प्रोसेस है ऑनलाइन। ऑफलाइन जहाँ पे आप डायरेक्टली स्टेट बैंक के किसी भी ब्रांच में जा सकते हैं, वहाँ पे क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड एक बंदा बैठा रहता है, एक ऑफिसर बैठा रहता है, उसे आपको कहना है कि आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए और वो रियल टाइम में तुरंत आपको आपकी डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से आपकी क्रेडिट चेक कर लेगा कि आपकी एलिजिबिलिटी है कि नहीं। अगर आप एलिजिबल हैं तो वहाँ पे आप डायरेक्टली एप्लीकेशन कर देंगे, 10 से 15 दिनों के अंदर आपको क्रेडिट कार्ड आपके घर पे मिल जाएगा। दूसरा प्रोसेस है ऑनलाइन, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए एक वेबसाइट आपको ओपन कर लेना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये है एसबीआई क्रेडिट कार्ड का एप्लीकेशन का वेबसाइट, कुछ इस तरह से ये दिखता है। थोड़ा सा इसके स्क्रॉल करके आप नीचे जाते हैं तो यहाँ पे अलग-अलग debit card sorry credit card का अलग-अलग ऑप्शन यहाँ पे आपको अवेलेबल है। आपको इसमें से किसी भी एक को चूज़ कर लेना है जो आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और आपके यूज़ और कंडीशन के हिसाब से मैच कर रहा है वो, ठीक है। तो उस क्रेडिट कार्ड को चूज़ करने के बाद आप ये जो ब्लू कलर का बटन है अप्लाई now, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र है, पहली बार क्रेडिट कार्ड ले रहे हैं, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप उन्नति क्रेडिट कार्ड ले लें, क्योंकि यहाँ पे पहले फोर इयर्स कोई भी एनुअल मेंटेनेंस चार्ज या दूसरा कोई भी चार्ज यहाँ पे चार साल तक नहीं है, मतलब चार साल तक क्रेडिट कार्ड फ्री है। तो जब तक आप क्रेडिट कार्ड के सारी बारीकियों को समझेंगे तब तक ये आपको एक अच्छा नॉलेज प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। अगर आप दूसरा कोई मतलब आपके पास ऑलरेडी क्रेडिट कार्ड है, अगर आप लेना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से बेस्ट क्रेडिट कार्ड चूज़ कर सकते हैं अपने कंडीशन के हिसाब से। अप्लाई करने पर कुछ इस तरह का फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले पूछेगा do you have already an credit card, SBI credit card अगर है तो यस, नहीं है तो नो। फिर आपको नेम देना है, सिटी देना है, ऑक्यूपेशन देना है, डेट ऑफ बर्थ देना है, फिर क्वालिफिकेशन देना है, इनकम प्रूफ देना है, पैन नंबर देना है, ईमेल आईडी देना है, मोबाइल नंबर देना है। और इस मोबाइल नंबर को वेरीफाई करने के लिए एक ओटीपी जनरेट होगा, ओटीपी डाल देना है। फिर आपको नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप पे जाते ही कुछ इस तरह का फॉर्म आपके सामने दिख जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको एड्रेस प्रूफ, एड्रेस का डिटेल्स मांगेगा, रेसिडेंशियल एड्रेस क्या है। फिर आप प्रोफेशनली क्या करते हैं, मतलब बिजनेस है तो बिजनेस का डिटेल्स, अगर आप जॉब करते हैं तो कंपनी का नाम, एड्रेस, डेजिग्नेशन आपका, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको फिलअप करनी है, ठीक है। और फिर आपको मेलिंग एड्रेस कंफर्म कर देना, ऑफिस होगा या घर होगा। और आप अगर दूसरा कोई क्रेडिट कार्ड है तो उसका नंबर ऑप्शनल है, आप यहाँ पे डाल सकते हैं या नहीं भी डाल सकते हैं। फिर आपको टर्म्स एंड कंडीशन पर अग्री करना है, फिर गेट इंस्टेंट डिसीजन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तुरंत आपको दो मिनट के अंदर मेल पे कंफर्मेशन आ जाएगा और मोबाइल पे भी कंफर्मेशन आ जाएगा कि आप एलिजिबल है कि नहीं। अगर एलिजिबल है तो आगे का प्रोसेस जो है आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं, अगर नहीं है तो फिर आप वेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो एसबीआई क्रेडिट कार्ड के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have nice day. जय हिंद, जय भारत।